तो परमात्मा की महिमा सबसे न्यारी है। फिर है देवताओं की महिमा। देवताओं की महिमा है सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, और परमात्मा की महिमा है ज्ञान का सागर, प्रेम का सागर। वो सागर होने के नाते, ज्ञान का सागर होने के नाते सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज वो ही आकर के समझाते हैं। तो परमात्मा की महिमा सबसे न्यारी है। उसके बाद फिर है देवताओं की महिमा। अब इसमें तो अंधश्रद्धा की तो कोई बात ही नहीं है। यहाँ तो देखो सब बच्चे हैं, फॉलोअर्स भी कोई नहीं है, ये तो सारी ईश्वरी फैमिली है। हम सब ईश्वर के बच्चे हैं। वास्तव में तो हम सब आत्माएं एक परमपिता परमात्मा के बच्चे हैं, तो फैमिली ही हुई ना। वो निराकार फिर जब साकार में आते हैं, इस समय में ये है वंडरफुल ईश्वरी फैमिली। अब इसमें तो कोई संशय की बात ही नहीं है। शिव की सभी संतान है। इसी प्रकार Prajapita Brahma की भी तो सभी संतान गाई हुई है। ब्रह्मा के द्वारा सृष्टि रची गई है, ये भी तो गायन है। तो हम ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां हैं जो नई सृष्टि की स्थापना कर रही है। देखो पुरानी सृष्टि तो अपने सामने खड़ी है। बाबा कहते हैं बच्चे इसी प्रकार, परंतु पहले बाप का परिचय जरूर देना है। ब्रह्मा वंशी बनने के बगैर बाप का वर्षा तो मिल ही नहीं सकता। ब्रह्मा के पास, ब्रह्मा के पास वास्तव में बाबा कहते हैं ब्रह्मा के पास ये ज्ञान नहीं है। ज्ञान तो है सारा ज्ञान सागर शिव बाबा के पास, उनसे ही तो तुम सबको ये वर्षा मिलता है। तो तुम्हें समझाना है हम सब है अभी ब्रह्मा मुख वंशावली। अब हम सब यही राजयोग सीख रहे हैं। हम सबको पढ़ाने वाला है शिव बाबा, जो सब ब्रह्मा के तन में आकर के हमें पढ़ाते हैं। तो ये है प्रजापिता ब्रह्मा। ये प्रजापिता ब्रह्मा जब संपूर्ण बन जाते हैं तब फिर फरिश्ता बन जाते हैं। सूक्ष्म वतन वासियों को फरिश्ता ही कहा जाता है, क्योंकि सूक्ष्म वतन में जो भी हम जिसको देखते हैं उनको हमारे सदृश हड्डी मांस नहीं है। सूक्ष्म वतन में तो लाइट का ही शरीर नजर आता है, जिस कारण फरिश्ता उनको कहा जाता है। वहाँ हड्डी मांस नहीं रहता है। बाबा कहती है बच्चियां भी जाकर के साक्षात्कार करके आती हैं। बाप कहते हैं भक्ति मार्ग में तो अल्प काल का सुख भी तो मेरे द्वारा ही सबको मिलता है। मैं ही तो सबकी मनोकामना पूर्ण करता हूँ। वास्तव में दाता मैं एक ही हूँ, इसलिए तो सभी ईश्वर अर्पण करते हैं। समझते हैं हमको इस दान पुण्य का फल तो ईश्वर ही देता है। साधु संत आदि का कभी नाम नहीं लेते हैं, क्योंकि देने वाला एक बाप ही है। करके निमित्त कोई के द्वारा दिलाते हैं उनकी महिमा बढ़ाने के लिए। अब ये तो सब है अल्प काल का सुख और ये है बेहद का सुख। तो अब देखो नए नए बच्चे आते रहते हैं, समझते हैं जिसकी मत पर हम सभी चलते थे उनको फिर हम ये अब जो नए नए आ रहे हैं उनको ये आता है ख्याल, कहीं साधुओं के सन्यासियों के पास जाते थे, कहीं कहाँ जाते थे, तो जो आकर के ये अभी समझ गए हैं वो, तो उन्हों बाबा कहते हैं ये ख्याल आता है कि जहाँ हम पहले चलते थे हम उन्हों को जाकर के ये नॉलेज समझाएं।
क्योंकि इस समय तो सब माया के मत पर है। यहाँ तो तुमको ईश्वरी मत मिली, मिलती है। ये मत ईश्वरी मत आधा कल्प तक चलती है। माना इसी मत से जो हमें प्रारब्ध मिलती है वो आधा कल्प चलती है, क्योंकि सत्य त्रेता में हम इसकी ही, इस राज्यों के द्वारा मिली हुई प्रारब्ध ही भोगते हैं। वहाँ सतयुग में और कोई उल्टी मत होती ही नहीं है, क्योंकि वहाँ तो कोई माया है ही नहीं। उल्टी मत तो बाद में ही शुरू होती है। अभी तो बाबा हमको त्रिकालदर्शी और त्रिलोकी नाथ बनाते हैं। ब्रह्मांड का मालिक भी हम ही बनते हैं, फिर सृष्टि के मालिक भी हम ही बनते हैं। बाप ने बच्चों की महिमा अपने से भी ऊंच की है। ऐसा बाप कभी देखा सृष्टि में जो बच्चों के ऊपर इतनी मेहनत करे, बार बार शिक्षाएं देते रहे, चाहे बच्चे भूलें भी करते रहे, लेकिन फिर भी रहम दिल बाप शिक्षा दे करके उनको आगे बढ़ाते हैं। बाबा तो बच्चों को अपने से भी तीखा बनाते हैं, आगे करते हैं। कहते हैं तुम बच्चों को ही तो विश्व की बादशाही देता हूँ, तुम्हें ही वो विश्व पर राज करना है, मैं विश्व की राजाई नहीं भोगता हूँ। बाकी इतना है कि दिव्य दृष्टि की चाबी मैं अपने हाथ में ही रखता हूँ। भक्ति मार्ग में भी तो मुझे ही ये काम में आती है। देखो अभी भी ब्रह्मा का साक्षात्कार जाकर कराता हूँ ना कि जाओ अब इस ब्रह्मा के पास जाओ। शुरू के अनुभव सुने होंगे ना माताओं आदि के, कि जब कैसे घर बैठे उनको साक्षात्कार होते थे और ब्रह्मा बाबा उनको, श्री कृष्ण उनको इशारा करते थे, इसके पास जाओ, दोनों का रूप दिखा के, और वो इशारा करते थे अंगुली से। ऐसे माताएं बताती थी अंगुली से इशारा करते थे इसके पास जाओ, और फिर वो दर्शन देख करके कई माताएँ आने लगी। ऐसे माताएँ कई अपना शुरू में अनुभव सुनाती थी। तो बाबा कहते हैं देखो मैं ही तो ये ब्रह्मा का भी साक्षात्कार तो मैं ही कराता हूँ, इसलिए ये साक्षात्कार की चाबी मैंने अपने हाथ में रखी है। ब्रह्मा का साक्षात्कार भी कराता हूँ कि इस ब्रह्मा के पास जाकर के राजयोग सीख भविष्य में प्रिंस बनो। ये तो बहुतों को साक्षात्कार होता है, प्रिंस तो सभी ताज सहित ही होते हैं। फिर बच्चों को साक्षात्कार तो हो जाता है, परंतु ये उनको पता नहीं पड़ता है कि ये सूर्यवंशी प्रिंस का साक्षात्कार है या चंद्रवंशी प्रिंस का साक्षात्कार है। जो बाप के बच्चे बनते हैं वही तो फिर प्रिंस प्रिंसेस भी जरूर बनेंगे। फिर कोई आगे कोई पहले बनेगा सूर्यवंशी घराने में और कोई पीछे चंद्रवंशी घराने में बना। अच्छा, कोई अच्छा पुरुषार्थी होगा तो सूर्यवंशी बनेगा और नहीं तो फिर चंद्रवंशी भी बनेगा। तो सिर्फ प्रिंस को देख करके खुश नहीं होना है, ये तो सब है पुरुषार्थ पर मदार। साक्षात्कार तो पहले करा देते हैं तो थोड़ा सा विश्वास बने और पुरुषार्थ में लग जाए, प्राप्ति तो होंगी। जितना जितना जो पुरुषार्थ करेगा उसके अनुकूल प्राप्ति होंगी। निश्चित नहीं है जो साक्षात्कार किया वो उसको, वो जिसने किया उसको वही पद मिलेगा। ये तो टोटल भाई इस राजयोग से ये प्रारब्ध मिलती है। तो बाबा कहते हैं सिर्फ साक्षात्कार में प्रिंस को देख करके खुश नहीं होना है, ये तो सब है पुरुषार्थ पर मदार। बाबा तो हर बात तुम बच्चों को बड़ी क्लियर कर समझाते हैं, बाकी इसमें अंधश्रद्धा की तो कोई बात ही नहीं है। तो ये है पूरी सारी ईश्वरी फैमिली।
इस हिसाब से तो वह भी माना जो सुनने आया है, जिन्हों को हम समझाते हैं, ईश्वरी संतान है, परंतु वो कलयुग में है। और बाबा कहते हैं अभी तुम बच्चे संगम पर हो। अब उन्होंने तो संगम को समझा ही नहीं है। अब किसके पास जाओ? बाबा हम बच्चों को ये सिखा रहे हैं, किसके पास भी जाओ बोलो हम शिववंशी ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण हैं, हम ब्राह्मण ही स्वर्ग का वर्षा पा सकते हैं। किसको अच्छी रीत समझाने की अच्छी तरह से मेहनत करनी है। पचास सौ को जब समझाएंगे तब मुश्किल से उनसे कोई एक दो समझने वाला निकलेगा। जिसके तकदीर में होगा वो तो कोटों में कोई ही निकलेगा। आप सामान बनाने में समय तो लगता ही है, बाकी शाहूकार का आवाज वो तो बड़ा होता है, वो तो कोई भी सुनेगा तो उसको लगता है भाई ये बोलता है तो जरूर कुछ बात में है। मिनिस्टर के पास जाते हैं, जब कोई बहनें जाते हैं सेवा करने, मिनिस्टर के पास जाती है तो पहले वो पूछते हैं आपके पास कोई मिनिस्टर आद आते हैं? जब सुनाते हैं कि हाँ आते हैं तो कहेंगे अच्छा हम भी चलते हैं। बाप कहते हैं मैं तो बिल्कुल साधारण हूँ, शाहूकार तो कोई विरला ही आते हैं। आते जरूर है, आने जरूर है, परंतु अंत में सब आएंगे। तो बाबा कहते हैं तुम बच्चों को तो अभी नशा रहना चाहिए, उन्हों को समझाना है। हम तो अपने तन मन धन से भारत की सेवा कर रहे हैं, तुम भारत के सेवा के लिए ही, बाबा हम बच्चों को कहते हैं तुम भारत के सेवा के लिए ही तो बलि चढ़े हो। ऐसा फिलैंथ्रोपिस्ट कोई होता नहीं है। वे लोग मनुष्य तो अपने पैसे इकट्ठे कर मकान आदि बनाते रहते हैं, परंतु अब तो आखिर ये सब मट्टी में मिल जाना है।
तुमको तो सब कुछ बाबा पर बलि चढ़ाना है। भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा में ही सब कुछ लगाना है। तो फिर वर्षा भी तुम ही पाते हो। तुमको नशा चढ़ा हुआ है। हम ऑलमाइटी अथॉरिटी के बच्चे हैं। है नशा चढ़ा हुआ सबको। हम सब ऑलमाइटी अथॉरिटी के बच्चे हैं। बाबा हमारी गारंटी ले रहे हैं। हम उनके पास, ऑलमाइटी अथॉरिटी के पास रजिस्टर हो गए हैं। बाबा फिर कहते हैं, बाबा के पास रजिस्टर होने में बहुत मेहनत लगती है। जब संपूर्ण निर्विकारीपन का कसम उठावे, चलो बाबा पर बलि चढ़ा, लास्ट क्या था तीसरा कायदा? संपूर्ण निर्विकारी बनने का कसम उठावे और प्रैक्टिकल करके दिखावे। तो बाबा कहते हैं मेहनत तो बहुत लगती है। जब संपूर्ण निर्विकारीपन का कसम उठावे और रहकर भी दिखाए, तब बाबा उसको रजिस्टर करते हैं। बच्चों को तो बहुत नशा रहना चाहिए कि हम भारत को स्वर्ग अथवा राजस्थान बना रहे हैं, और जब ये भारत स्वर्ग बन जाएगा तो उस पर ही जाकर के हम राज करेंगे। ऐसे खुशी में, नशे में रह करके सदा खुशी में रहो। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रेत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते।
अब फिर हम क्या सुनेंगे? फिर से Murli का सार, और वो सार धारणा युक्त सारी Murli, चार पेज की Murli से दो पॉइंट्स जो हमारी सारा दिन बुद्धि में मथन होता रहे। धारणा के लिए मुख्य सार, हम ईश्वरी संतान एक ईश्वर की ही फैमिली है। हमें अभी ईश्वरी मत मिल रही है, इसी रूहानी नशे में रहना है, बाकी उल्टी मतों पर नहीं चलना है। दूसरी पॉइंट है, भारत की सेवा के लिए ब्रह्मा बाप के समान पूरा पूरा बलि चढ़ना है। पूरा पूरा बलि अर्थात तन मन धन भारत को स्वर्ग बनाने में, बनाने की सेवा में सफल करना है। पूरा पूरा फिलैंथ्रोपिस्ट बनना है। आज का वरदान, रोज रोज वरदान सुनते रहते हैं। कितने वरदान हैं, छोटी छोटी चौपड़ियां वरदानों की बाबा की बनाते रहते हैं। आज का वरदान है बालक और मालिकपन के बैलेंस से पुरुषार्थ और सेवा में सदा सफलता मूर्त भव। बालक और मालिकपन के बैलेंस से पुरुषार्थ और सेवा में सदा सफलता मूर्त भव। बाबा कहते हैं सदा ये नशा रखो, बेहद के बाप और बेहद वर्षे का बालक सो मालिक हूं। लेकिन जब कोई राय देनी है, बालक सो मालिक तो हूं, परंतु बालक और मालिकपन का बैलेंस, जब कोई राय देनी है, प्लान सोचना है, कार्य करना है, तो मालिक होकर के करो। और जब मेजॉरिटी के द्वारा या निमित्त बनी हुई आत्माओं के द्वारा कोई भी बात फाइनल हो जाती है तो उस समय बालक बन जाओ। किस समय राय बहादुर बनना है, किस समय राय मानने वाला बनना है, ये तरीका सीख लो तो पुरुषार्थ और सेवा दोनों में ही सफलता मिलती रहेगी। आज का स्लोगन, निमित्त और निर्माणचित बनने के लिए, निमित्त और निर्माणचित बनने के लिए मन और बुद्धि को पूरन, मन और बुद्धि को प्रभु अर्पण कर दो। निमित्त और निर्माणचित बनने के लिए मन और बुद्धि को प्रभु अर्पण कर दो।